आइए आज हम लोग ये वे आँखें पाठ पढ़ेंगे और जो कि एक बहुत सुंदर कविता है, जिसको हमारे विश्व स्तर के मतलब अंतर्राष्ट्रीय जो बहुत ही सम्मानित कवि रहे हैं, सुमित्रानंदन पंत के द्वारा जो लिखी गई है, जिनका नाम, मूल नाम जिनका गोसाई दत्त था और जिनका जन्म सन उन्नीस सौ उन्नीस सौ सन में कौसानी जिला अल्मोड़ा उत्तरांचल में हुआ था। और इनकी प्रमुख रचनाएँ वीणा ग्रंथि, पल्लव गुंजन, युगवाणी, ग्राम्या चिदम्बरा, उत्तरा स्वर्ण उत्तरा स्वर्ण किरण, कला और बूढ़ा, चाँद, लोकायतन आदि। सम्मान इनको कहाँ कहाँ प्राप्त हुआ है? भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार इनको प्राप्त हुआ, साहित्य अकादमी पुरस्कार इनको प्राप्त हुआ, सोवियत लैंड नेहरू पुरस्कार इनको प्राप्त हुआ और पद्म भूषण पुरस्कार इनको प्राप्त हुआ। इनकी मृत्यु सन 1977 में हो गई थी। ये बहुत ही सुलझे और बहुत ही एक मतलब सच प्रस्तुत करने वाले कवि और प्रस्तुत कविता में वे आँखें में पंत जी ने प्रगतिशील दौर की कविता है। यह एक प्रगतिशील दौर की कविता है और इसमें विकास की विरोधी भाषा, भाषी अवधारणाओं का करारा प्रहार किया गया है। जो लोग आजकल जो बड़ा अपने आप को विकासशील समझते हैं ना कि हम बड़े आजकल होशियार हो गए हैं और हमारे जैसा होशियार कोई नहीं है, हम बड़े स्टैंडर्ड के हो गए हैं और बाकी सबको बेवकूफ़ समझते हैं, उनके लिए बहुत करारा जवाब यहाँ पर प्रहार किया है। युग युग से शोषण हो रहे शिकार किसान का जीवन कवि को आहत करता है। दुखद बात यह है कि स्वाधीन भारत में किसानों को केंद्र में रखकर व्यवस्था का निर्णायक हस्तक्षेप नहीं किया। कवि, कविता ऐसे ही दुष्चक्र में फंसे किसानों को व्यक्तिगत एवं पारिवारिक दुखों की परतों को खोलता है, मतलब उनकी बातों को स्पष्ट करता है और इनको समाज के प्रति, समाज को जो है इनकी भावनाओं के विषय में और इनके प्रति भी चेतना जगाने का प्रयास कर रहा है। तो आइए हम लोग इस पंक्ति में पढ़ेंगे, वे आँखें। अंधकार की गुहा सरीखी उन आँखों से डरता है मन, भरा दूर तक उनमें दारुण दैन्य दुख का नीरव रुदन। मतलब अंधकार की इन गुफा से मन डरता है और उन आँखों से डरता है मन जहाँ आज दुख भरा हुआ है, करुणा भरी हुई है, क्या दैन्य, दुख, नीरव, रोदन इत्यादि भरे हुए हैं। ये सारी चीज़ें जो आज भरी हुई हैं, जिनको आज कोई देखने वाला नहीं है। तो आज यह यहाँ पर ये सुमित्रानंदन पंत जी ने यह बताने का प्रयास किया है। देखिए, हम सभी को किसान की भावनाओं का सम्मान करना चाहिए, क्योंकि किसान ना होते तो हम शायद आज सुख की रोटी भी न खा पाते, क्योंकि वह जो देते हैं वही हम लोग आज पाते हैं। तो आज कभी इस बात को कहते हैं कि मुझे मेरा मन उन आँखों में देख करके डरता है, जो आज इतने दुख को काट करके, महान दुख को काट करके और फिर भी उसके बाद भी अपने कार्य में लगे रहते हैं। वह स्वाधीन किसान रहा, अभिमान भरा। देखो ये वाली पंक्ति पढ़ रहे हैं, वह स्वाधीन किसान रहा, अभिमान भरा, आँखों का, आँखों में इसका छोड़ो, छोड़ छोड़ उसे मझधार, आज संसार कगार सदृश बस खिसका। मतलब आज जब किसान स्वाधीन रहा, अभिमान भरी आँखें थी कि आज मैं ऐसा, मैं ये खेती करूँगा तो सभी लोग खाएँगे। और सही भी बात है कि हम जब खेत, जब किसान खेती नहीं करता तो हम क्या खाते। इतना बढ़िया स्वाभिमान था किसान का, आज हमने उसे मझधार पर छोड़ दिया और हम किनारे हो गए। हमने क्या, पूरे संसार ने उसे आज मझधार पर छोड़ दिया। तो लहराते हुए खेत द्रगों में हुआ बेदखल, वह वह अब इस, अब जिन, जिनसे हंसती थी उसके जीवन की हरियाली जिन, जिनके तृण तृण से, मतलब लहराते हुए खेतों को देख करके किसान प्रसन्न होता था और उसका मन जो है उस हरियाली को देख करके, उसके तृण तृण को देख करके और अत्यंत आनंदित हो जाता था। तो इस प्रकार से यहाँ पर कवि किसान के विषय में वर्णन कर रहे हैं। आँखों ही में घूमा करता वह उसकी आँखों का तारा, करकूनों की लाठी लाठी से जो गया जवानी ही में मारा। मतलब आँखों में ही घूमा करता है उसकी आँखों का जो तारा है, जो उसका बेटा है, जो कि आज दुष्टों की लाठियों लाठी से जवानी में ही बेचारा मारा गया, लेकिन उसके लिए संसार के लोग कुछ नहीं कर पाए। वह इसके सिवाय रोने के उसके पास और कुछ नहीं रह गया। उसने हमें बहुत कुछ करके दिया, लेकिन हमने उसके लिए क्या किया। यहाँ पर एक कवि जो है इस बात को यहाँ पर प्रस्तुत करना चाह रहे हैं। तो आइए दूसरी पंक्ति पर चलते हैं।
बहुत समय नहीं लेंगे। बिका दिया घर द्वार महाजन ने ब्याज की कौड़ी छोड़ी, रह रह आँखों में चुभती चुभती वह कुर्क हुई बर्धों की जोड़ी। बिक गया घर द्वार उनका, जो घर द्वार था वह सब कुछ बिक गया। महाजन ने जो जिन्होंने उसे उधार दिया भी था ना, पैसे की जब ज़रूरत पड़ी थी, और जब उसे उधार दिया भी था तो एक भी कभी किसी ने उसका एक कौड़ी ब्याज भी न छोड़ा। और रह रह कर आँखों में चुभती है, आज उसकी आँखों में रह रह करके यह बात चुभती है। और कुर्क हुई, माने जो बैल की जो जोड़ी थी वह भी बिछड़ गई और वह भी बैल भी जो है अलग अलग हो गए। और यहाँ पर कह रहे हैं, उजड़ी सिवा उजरी उसके सिवा किसे कब पास दुहाने आने देती, आह आँखें आँखों में नाचा करती, उजड़ गई जो सुख की खेती। और एक उसकी उजरी जो जो मतलब उसके विषय में बता रहे हैं कि उसने कितना कष्ट पाया। उजरी उसके सिवा किसकी कब, किसे कब, उसके अलावा और किसी का नुकसान कहीं नहीं हुआ। पास दुहाने आने देती और गाय भी आ, मतलब किसी भी चीज जो है कोई भी मतलब एक उसके अलावा और किसी का कुछ नहीं बिगड़ा। वह आँखों में नाचा करती उजड़ गई उसकी सुख की खेती। जो उसकी आँखों आँखों में बस जो हमेशा जो उसकी खेती बसी रहती थी, वह उसकी आँखों में जो हमेशा नाचा करती थी, आज वह सब उजड़ गई। आज यहाँ पर यह कवि कहना चाहते हैं, बिना दवा दर्पण के घरनी स्वर्ग चली आँखें आती भर। मतलब बिना दब, बिना दवा के, बिना किसी चीज के उसकी जो वे जो गृहिणी है, उसकी पत्नी है, वह भी स्वर्ग चली गई, उसको भी दवाई नहीं मिल पाया। देख रेख के बिन दुमुही बिटिया दो दिन के बाद मर गई। और उसकी जो जो दूधमुही बिटिया है वह भी दो दिन के बाद मारी गई, उसका भी कोई देख रेख नहीं किया गया किसी प्रकार से। तो यह किसान की व्यथा का वर्णन कवि, कवि इस कविता में इस इसमें कवि कर रहे हैं। तो कवि आज किसानों के विषय में और आज की परिस्थितियों को ध्यान में रखते हुए कवि ने कहा, घर में विधवा रही पतोहू, घर में विधवा रही पतोहू लक्ष्मी थी यद्यपि पति घातिन, पकड़ मंगाया कोतवाल ने डूब कुएँ में मरी एक दिन। और एक दिन घर में विधवा पतु मतलब बहू थी, यद्यपि वह लक्ष्मी थी, लेकिन पति उसके पति नहीं थी। कोतवाल ने भी एक दिन कुछ कहा तो वह भी कुएँ में डूब करके मर गई। कभी मतलब मैं संक्षेप में आपको यह समझा रहा हूँ कि कभी यह कहना चाह रहे हैं। खैर, पैर की जूती जोरू ना सही एक दूसरे आती, पर जवान लड़के की सुध कर सांप लोटते फटती छाती। ठीक है आ, लोग जोरू को पैर की जूती, पत्नी को पैर की जूती समझते हैं, परंतु न सही एक न सही दूसरी आ जाती, परंतु जवान लड़के की सुध माने याद में सांप तो लौटते ही थे, मतलब दुख तो होता ही। पिछले सुख की स्मृति आंखों में क्षण भर एक चमक है लाती, और एक थोड़ा सा सुख भी मिल जाता है ना तो वह किसान प्रसन्न हो जाता है, एक चमक सी आ जाती है। तुरंत शून्य में गढ़ वह चितवन तीखी नोक सदृश बन जाती, और तुरंत वह जो जब वह सुख जो है खत्म होता है तो वह पुनः एक वह सुख जो है माने तीखी नोक के समान, जैसे सुई का नोक जिसने छुआ दिया हो थोड़ा सा, वैसे गड़ने लगती थी। तो मानो कि जो कवि हैं वह उनके संपूर्ण दुख का वर्णन यहाँ पर कर रहे हैं कि आज हम लोगों ने हम लोगों ने जो आज अपने आप को बड़ा मॉडल समझ लिया है, जिनका किसानों का जो आज हम लोग सम्मान नहीं करते, जिनके माध्यम से हम लोग खाते हैं, जिनके माध्यम से हम लोग रहते हैं, आज उसी के विषय में उसी को हम लोग नहीं पसंद करते, उसके विषय में कवि ने वर्णन किया है और कवि ने इसे बताने का प्रयास किया है। तो आज की बच्चों यह कविता आपकी यहीं संपूर्ण होती है। आप सभी लोग सुनेंगे और समझेंगे, क्योंकि मैं आपको यहाँ पर बड़ा संक्षेप में बताने का मैंने आपको प्रयास किया है। आगे की वीडियो में हम पुनः एक नया पाठ लेकर के आएंगे। आज के लिए इतना ही बच्चों, धन्यवाद। आप सभी लोग इसका प्रश्न उत्तर ढूंढ करके करने का प्रयास करेंगे, न बने तो मुझसे अवश्य कांटेक्ट करेंगे बच्चों। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।